हेलो दोस्तों एक बाद फिर से आपका स्वागत है आपके अपने ग्राफिक डिजाइनिंग चैनल सिंप्लिफाइड टैट्स पर मैं हूँ आपका इंस्ट्रक्टर आशीश और एक बाद फिर होते हैं कि आखिर चैनल हम आखिर कर सकते हैं तो यह हैं आ चुके हैं है अपनीração करें स्क्रीन की ऊपर और जैसा कि मैंने आपको पहले भी समझाया हुआ है बताया हुआ है कि वीडिया सोसेल रिवा पोष्ट को डिजयाइन करने हैं ट्वाइल हंडेड पिक्सल बाई ट्वाइल हंडेड पिक्सल और इसको मैं आशे सेंटर में प्लेस कर देता हूं कुछ इस तरीके से ठीक है आब उसके बाद मुझे यहां पे कुछ डिजाइन क्रियेट करना है इसके लिए तो मैं यूज करूंगा फ्री हैंड टूल का मैं आ जाता हूँ फ्री हैंड टूल के उपर और मैं यहां पे कुछ एक एक लाइन या शेप ड्रॉ करने के कोशिश करता हूं ओल्राइट कुछ ही स्तरीके से इस पूरे ही शेप को मैं यहां से सेलेट करता हूं और और मैं जो इसकी लाइन है वो कर देता हूं देन हम इसको एक शेप दे देते हैं ठीक है आप वीडियो को बहुत ध्यान से देखना देन आप इसकी प्रैक्ट्रिस करना और इस तरीके से मैंने आपर शेप दे दिया है यह जो एक्षा नोड है वो इसको हम डिलीट कर सकते हैं ठीक है तो मेरे पास यहां पर एक शेप यह बन करके आ चुका है हम चाहें तो इस वाले शेप को भी डिलीट कर सकते हैं यहां पर हम एक नया शेप करते हैं और इन दोनों शेप को यहां से हम डिलीट कर सकते हैं ठीक है और राइट इतना करने के बाद में मैं क्या करता हूँ मैं इसी की एक कॉपी करता हूँ यहां पर और इसी की एक कॉपी क करने के बाद में मैं यहां पर भी एक शेप को मैं आपर ड्रॉ करूंगा तो इसकी नोट को मैं यहां से मूव करता हूँ यहां पर और यहां पर भी हम एक शेप ड्रॉ कर लेते हैं ठीक है ना कुछ इस तरीके से तो यहां मैंने एक शेप ड्रॉ कर लिया है देन इसी की एक और कॉपी मैं लेता हूँ यहां पर मैंने कर लिया है और इस वाले शेप को मैं यहां से मैं यहां मूव कर देता हूँ ठीक है ना और इसको भी मैं थोला सा यहां पर कुछ इस तरीके से ले आता हूँ और इसको भी मैं हलका सा यहां पर मैं shape कुछ इस तरीके से दे देता हूँ और एक last एक और shape बनाता हूँ मैं यहां पर कुछ इस तरीके से तो again हम इसी की copy कर लेते हैं और इसमें भी हम यहां यहां पर एक shape कुछ इस तरीके से बनाएंगे ठीक है न अब यह मैंने जो line create की हैं वो किसले की हैं वो भी आपको समय में आ जाएगा मैं आता हूँ अपने यहां पर smart fill tool के उपर और उस tool की मदद से मैं यहां पर इन इन तीनों ही shapes में एक color fill कर देता हूँ ठीक है और अब यह जो मैंने lines create की थी मैं इनको यहां से delete कर दूँगा क्योंकि यह मैंने सिर्फ इसलिए बनाई थी ताकि हमको यह shapes मिल सकें then delete और आप हम इसमे color fill करेंगे color fill करने के लिए मैं सबसे पहले यहां पर orange color लूँगा अपने flag का और उसके बाद में यहां पर हम use करेंगे green color और यहां पर हम use करेंगे white color चीक है न इन तीनों में से हम outline को remove कर देंगे तो इतना होने के बाद में हमें यहां पर चाहिए है shadow अंदर की तरफ तो वह हम create करेंगे इसी shape की मदद से तो हम गया करेंगे shape को select करेंगे और इसे की एक और copy हम यहां पर create कर लेते हैं. Copy create करने के बाद में हम यहां पे यह जो shape है इसको थोड़ा सा हम यहां पे हमें एक adjust करना पड़ेगा ठीक है? तो हम यहां पे थोड़ा साइश शेप को सही कर लेते हैं, कुछ इस तरीके से और इतना करने के बाद में अब हम जाते हैं वापस से यहां से smart fill टूल के ऊपर और हम यहां पे एक shape को कुछ इस तरीके से draw करेंगे ठीक है आल राइट इतना करने बाद में सकॉम कर देते हैं black color से fill और outline की remove कर देते हैं then हम जाते हैं effects के अंदर blur में और यहां से लेते हैं Gaussian blur और Gaussian blur लेने के बाद में हम यहां पिसमें थोड़ी सी values put कर देंगे जो values हमें ठीक लगती है वह values ले करके हम यहां से कर देंगे okay और okay करने के बाद में हम इस पूरे ही shape को place inside कर देंगे अपने इस वाले shape के अंदर ठीक है तो यह देखिए और उसके रद में अगर मैं थोड़ा सा कुछ adjust करना है तो वह हम कर सकते हैं थोड़ा सा यहां पर मुझे हलका सा यहां पर मुझे इसको improve करना है सही करना है तो वह मैं यहां से कर लेता हूँ ठीक है then finish तो यह देखिए मेरे पास यहां पर अंदर की तरफ एक हलका सा black shadow बन करके आ गया है यही सेम काम हमको इन तीनों ही shapes के लिए करना है तो अभी मैं white वाले को ले लेता हूँ then white वाले की भी मैं एक यहां पर copy create करता हूँ मैं इसमें outline देता हूँ ताकि मुझे दिखाई दे साफ साफ कि मैं इसमें क्या काम कर रहा हूँ और again हम यहां पर भी एक इस shape को हलका सा सही करेंगे ठीक है तो इसको भी हम हलका सा इसको improve कर लेते हैं shape को तो इसको भी हम हलका सा इसको सही करते हैं ठीक है और इतना काम करने के बाद में हम जाते हैं वापस से smart Command Fill tool के उपर और यहां पर भी हम एक shape इस तरी के सी create करेंगे और इस वाले shape को delete कर देंगे then इसको भी black कलरेंगे outline remove और यहां पर भी हम यहां पर blur का इस्तमाल करेंगे ठीक है और इसको भी हम place कर देंगे इसी object के अंदर ठीक है और एक last काम यहां पर बचा हुआ है green तो वो भी हम कर लेते हैं, तो कुछ ही तरीके से हम जहाँ पर जा कर लेंगे, खिक है, और वापस जाएंगे यहां से Smart Fill Tool के उपर और यहां पर भी एक शेप क्रीएट करेंगे, देन इसको भी ब्लैक कर देते है और यहाँ पर इसमें भी हम बलर लगा देते हैं कौशन बलर ठीक है और इसको भी हम डाल देंगे इसी यह object के अंदर ठीक है तो इतना तो हमारे पास design बन करके आ चुका है अब यहाँ पर हमको लगाना है एक असोक चक्र का symbol तो वह भी हम यहाँ पर create करेंगे वैसे तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया हुआ है समझाया हुआ है कि हम कैसे बनाएंगे बट हम यहाँ पर फिर से इसको एक नया create कर लेते हैं तो मैं यहाँ पर ले मैं लूँगा यहाँ पर अंदर की तरफ थोड़ा सा ठीक है ना जो सबसे जो बाहर अला सरकल है मैं उसमें वाइट कलर फिल कर देता हूँ देन उसके जो अंदर का सरकल है मैं उसमें ले लेता हूँ ब्ल्यू कलर और जो सबसे अंदर का सरकल है मैं उसमें फिर से ले लेता हूँ white color. इतना करने के बाद में मैं यहाँ पे center में एक और shape बनाऊँगा छोटा सा ताकि मुझे center लेने में असानी रहें खिक है और आप क्या करूँगा इसी circle की एक copy लोगा हलकी सी बड़ी करके और मैं इसको यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ मैं यहाँ पे place कर दूँगा ओल्राइट इतना करने के बाद में मैं इस shape की एक और copy बनाऊँगा इन दोनों को select करूँगा और blend tool की मदश से मैं इन दोनों को आपस में blend कर दूँगा ठिक है आँ सॉरी मैंने तूल गलत चूस किया हुआ था मैं यहाँ पे blend tool लेकर के इन दोनों को आपस में blend कर दूँगा और value कर दूँगा यहाँ पे 22 ठिक है यह जो सरकल है लास्ट वाला मैं इसको चूस करके मैं यहाँ पर place करूँगा तो कुछ इस तरीकिस देखिए हमारे पास में यहाँ पर यह सारे ही shapes बन करके आ जाएंगे इतना करने के बाद में मैं इन सभी shapes को select करूँगा और select करने के बाद में मैं क्या करता हूँ इसको break apart कर लेता हूँ ताकि यह सारे shapes जो है वो अलग-अलग हो जाएं इस object से अलग हो जाएं ठीक है तो मैं क्या करता हूँ इसको select करता हूँ और मैं ऐसे control के दवाता हूँ तो यह break apart हो हो चुका है अब देखे क्या हुआ है यह shape पूरा यह अलग-move कर रहा है ठीक है आप मैं क्या करता हूँ इसको select करता हूँ यह जो नीचे वाला shape है इसको भी select करता हूँ और सको मैं करता हूँ trim trim करने के बाद में यह जो shape अब जो था इसका मेरा काम खताम हो चुका है मैं इसको delete कर दूँगा और मैं यहां से वापस से लोगा एक rectangle टूल एक मैं पर rectangle draw करूँगा इसको मैं rotate कर दूँगा ठीक है कुछ इस तरीके से कुछ इस तरीके से मैं इसको rotate कर दूँगा then अब मैं इसको हलका सा पतला कर दूँगा ठीक है यह मैं use करूँगा इसके अंदर की तीलियों को बनाने के लिए ठीक है और इतना करने के बाद में अब मैं इस object को place करूँगा ठीक इसी के center में यहाँ पर अब यह जो circle है यहाँ पर इसके center मेरा यह object यहाँ पर place हो चुका है ठीक है न और इसका जो rotation angle है वो भी मैं यहाँ से नीचे center ले लेता हूँ और अब मैं इसको आसानी से move कर सकता हूँ ठीक है तो इसकी हम यहाँ से copies बनाएंगे अब copies बनाने के लिए हम क्या करेंगे मैं यहाँ पर इसको press करूँगा और control key को दबा करके मैं इसको every fifteen degree के angle पर इसको मिये मैं इसकी copies को बनाऊंगा तो देखे मेरे पास यहाँ पे इन सवी की copies बन करके आगई हैं मैं इन सभी को select करूँगा वापस से यह जो सरकाल ले इसको भी select करूँगा मैं क्या करता हूं जो जो नहीं आप आ है मैं उनको भी वापस से manually select करूँगा और उनको भी मैं इस पूरे ही shape के साथ में जो मेरी तीलिया थी उनको मैं आपस में group करके मैं इसमें भी एक color को fill कर दूँगा ठीक है हलका सा छोटा कर देता हूं मैं इसको outline को remove और यह जो अंदर का shape था circle वाला अब मैं इसको select करूँगा I think हो delete हो गया shape तो मैं आसे एक नया shape create कर लूँगा और मैं इसको भी यहाँ पर blue color दे देता हूं ठीक है तो कुछ इस तरीके से मेरे पास एक यहाँ पर shape create हो जाएगा यह blue अगर आपको बहुत dark लग रहा है तो कोई आप light color भी use कर सकते हो कुछ इस तरीके से ठीक है और यह जो outline है मैं इस outline को यहाँ से remove कर दूँगा जिन सभी के outline को remove कर दूँगा ठीक है तो यह देखिए मेरे तो कुछ इस तरीके से मैं इस design को यहाँ पर बनाऊंगा आप उसके बाद में अगर हम चाहें तो हमें कुछ अगर अपना text लिखना है तो वो text हम यहाँ पर लिख सकते हैं बट text लिखने के बजाए मैंने already यह design आपको बना के बनाई हुई है दिखाई हुई है कैसे बनती है तो मैं क्या करूँगा इस यह जो 75 years का logo है मैं इसको यहाँ से copy कर लूँगा और इसको मैं यहाँ पर place करके मैं इसको यहाँ पर paste करूँगा ठीक है अल्राइट अगेन हम यहाँ पर कुछ टाइप कर लेते हैं मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ 15th August टी एच को मैं हलका सा छोटा करूँगा यहाँ पर मैं इसको छोटा कर लेता हूँ I think 12 point मैं कर लेता हूँ ठीक है और इसको मैं हलका सा मुझे ऊपर करना है टी एच को तो वो भी मैं यहाँ पर कर सकता हूँ बहुत ही आसानी से ठीक है मुझे इसका font चेंज करना है तो मैं इसका font भी अलग कुछ ले लेता हूँ then हम यहाँ पर इसको place कर देते हैं फिफ्टीन्थ आउगस्ट को ठीक है इसका color change कर लेते है color मैं कर देता हूँ इसका orange और उसके वाद मुझे यहाँ पर कुछ लिखना है अपना message तो वो message हम यहाँ पर लिख सकते हैं मैं यहाँ पर कुछ type कर देता हूँ लव इंडिया लिव इन इंडिया एंड में कवर इंडिया प्राइड इन वर्ल्ड बाई बींग इंडियन ठीक है और इसका भी मैं यहाँ से font यहाँ से मैं change कर लेता हूँ इसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ और इसको मैं यहाँ पे इसको मैं place करूँगा हलका सा और छोटा अभी इस perfect है ठीक है देन हम यहाँ पे लिखेंगे happy independence day और इसका मैं font यहाँ से change करूँगा ठीक है इसका मैं font यहाँ से board यूज़ करूँगा तो मैं इसी font का मैं यहाँ से board font ले लेता हूँ देन इसको हलका से यहाँ पर बड़ा ठीक है उसके बाद में हम यहाँ पर क्या करते हैं एक यहाँ पर strip create करते हैं ठीक है और इन strips में हम तीन copies बनाएंगे तो मैं यहाँ पर इसकी तीन copy ले लेता हूँ कुछ ऐसे ठीक है तो सबसे जो उपर लिख copy है उसके बाद में क्या करते हैं इस पूरे को selett करते हैं और select करने के बाद में इसको हम यहां से जाते हैं अपने smart fill की उपर और यहां पर हम इसमें fill दे देते हैं तो मुझे left में देना है अपने orange color और राइट में देना है मुझे green color ठीक है तो और इसकी outline को remove पर देते ठीक है इसमें थोड़ा से यहां पर मुझे औरेंज हो यहां पर ग्रीम बीश में मुझे देना है वाइट कलर एक तो मैं बीश में इक extra note करूँगा तो यहां पर वाइट कलर र्टीक है और यही सेम कलर मैं इन तीनोh strips में kॉपी कर दूँगा थीक है यही सेम कर रहा है मैंने 30 वे कॉपी कर दिया है और इसमें हलकी इलकी में एस बैस दे दूँगा पीछ में इस तरीके से ठीक है तो यह design हमारीे complete हो चुकी है almost हलका से इसको italic कर देते हैं तो ये थी हमारी आज की ये social media post की design I hope आपको ये डियान अच्छी लगी होगी अगर आपको इस design का download link चाहिए तो आपको इसी वीडियो के description box में इसका download link मिल जाएगा फिर से मिलते हैं एक next वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में तिल रेन गुड़ बाए